फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे YouTube channel talk to Guruji पर। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ royalty free images या कॉपीराइट जिस पर नहीं आ सके वैसे images कहाँ से download करेंगे, कौन-कौन सी वेबसाइट है जहाँ से हमें हाई रिजोल्यूशन images मिल सकती हैं। मैं अपने सबके सब चैनल के लिए भी images वहीं से download करता हूं, तो आज के इस वीडियो में बताऊंगा उन सभी वेबसाइट्स के बारे में जहां से हम लोग download कर सकते हैं। और हम लोग ये भी जानेंगे कि गूगल के images को कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं यूट्यूब के वीडियोस के लिए और कॉपीराइट से भी बच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से फिर से कहना चाहूँगा कि अगर मेरे talk2guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह के टेक्निकल वीडियोस आप सभी के लिए अपलोड करता रहूँगा। तो मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि गूगल में कोई भी इमेज को आप सर्च करते हैं तो उसको कॉपीराइट से कैसे बचाकर यूज़ किया जा सकता है। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ, हमने यहाँ पे सर्च किया हुआ है लैंडस्केप फोटोग्राफी। आप अगर यहाँ से कोई भी फ़ोटो को download करेंगे तो डायरेक्टली download करेंगे तो कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकती है, क्योंकि आपको नहीं मालूम है वो royalty free है या नहीं है। तो उसके लिए आपको आना होगा यहाँ पर टूल्स पर। ये टूल्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है यूजेज राइट्स, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको पांच ऑप्शंस दिए जाएंगे। गूगल कहता है कि अगर आप labelled for non commercial use करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं इसको। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी नॉन कमर्शियल रीयूज़ वाले images हैं वो मिल जाएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि वो non commercial reuse with modification हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। यानी अगर आप उस इमेज में कुछ भी मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके यूज़ करेंगे। और आप सिर्फ images को रीयूज़ करना चाहते हैं कहीं पर भी किसी भी जगह पर तो आप इस पर क्लिक करें। वो आपका कॉमर्शियल भी हो सकता है, नॉन कॉमर्शियल भी हो सकता है। उसके बाद बोल रहा है labelled for reuse with modification. अगर आप चाहते हैं कि मैं कॉमर्शियली या नॉन कॉमर्शियली कहीं पर भी यूज़ करूं और उसमें मॉडिफिकेशन भी करूं तो इस पर क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम लोग कोई भी download कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद जिस इमेज को आप download करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे ऐसे, और राइट क्लिक करके आप यहाँ से सेव इमेज एज पर क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप पर download करना है तो डेस्कटॉप पर download कर लीजिए। यहाँ पर बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं कि डायरेक्टली इमेज को यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं और सेव एज पर क्लिक करते हैं। इससे नुकसान ये होता है कि जो ओरिजिनल साइज़ है इमेज की वो आपको नहीं मिल पाती है। आप जिस इमेज को download करना चाहते हैं उस पर आप इस तरह से क्लिक करेंगे और उसके बाद राइट क्लिक करके अगर download करेंगे तो आपको ओरिजिनल साइज़ मिलेगी। ये फ़ायदा है। अब मैं बात करता हूँ उन वेबसाइट्स के बारे में जहाँ से मैं images download करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल सबके सब के लिए। तो जो पहली वेबसाइट है वो है पिक्सल्स डॉट कॉम। ये पिक्सल्स डॉट कॉम से आप किसी भी तरह के images download कर सकते हैं और ये हाई रिजोल्यूशन images होंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ लिखता हूँ मैन।
अब अगर आपको किसी इमेज को download करना है तो उस पर आप इस तरह से क्लिक करेंगे और नॉर्मली यहाँ से download पर क्लिक करेंगे, ये download हो जाएगा। अब उसके बाद मैं बात करता हूँ दूसरी वेबसाइट की, उसका नाम है पिक्साबे डॉट कॉम। ये स्पेलिंग आप याद रखें, पिक्साबे डॉट कॉम। यहाँ से भी आप हाई रिजोल्यूशन images download कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और सपोज़ हमने लिखा फ्लावर्स। अब उसके बाद आप जिस इमेज को download करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ से download कर सकते हैं। लेकिन पिक्साबे से कोई भी इमेज download करने के लिए आपको लॉगिन होना ज़रूरी है। अगर आप पहले से साइन अप हैं तो लॉगिन करना होगा और अगर साइन अप नहीं है तो आप यहाँ से क्लिक करके आप साइन अप हो सकते हैं। अभी मैं इसमें साइन अप हूँ तो मैंने लॉगिन भी कर रखा है, तो मैं यहाँ से डायरेक्टली download कर सकता हूँ। यहाँ जब क्लिक करेंगे तो images के साइज़ अलग-अलग आपको मिलेंगे। जिस साइज़ की इमेज आपको चाहिए उस पर आप चेक करके download कर सकते हैं। सपोज़ मुझे सबसे बड़ी इमेज चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से download पर क्लिक कर सकते हैं, उसके बाद download हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये दोनों वेबसाइट को आप याद कर लें और आप गूगल से भी बिना कॉपीराइट images को download कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ को लेकर आऊँगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.